हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे। दोस्तों, आज की हमारी जो स्टोरी है वो बहुत इमोशनल है। तो चलिए दोस्तों, स्टोरी शुरू करते हैं। शादी के आठ दस दिन ही हुए थे, मैं किचन में खाना बना रही थी। तभी किसी ने डोरबेल बजाई। मैं गेट पर गई, क्या देखती हूँ, एक बहुत ही हसीन, खूबसूरत सी औरत सामने खड़ी है। मुझे देखकर वो थोड़ा ठिठक गई। मैं उस अप्सरा के चेहरे को देखती ही रह गई। तभी उसने पूछा, क्या शाहिद घर पर हैं? मैंने कहा, नहीं, वो दफ्तर गए हैं। आप कौन? मेरा नाम नीलम है। उनसे ज़रूरी काम है। आप अंदर आ जाओ, मैंने बेमन से कहा। वो बोली, मैं अभी लेट हो रही हूँ, फिर दोबारा आऊँगी। वो बाहर दरवाजे से ही वापस लौट गई। और मैं कश्मकश में थी और सोचने लगी, आखिर ये अप्सरा कौन थी और उसको मेरे शौहर से क्या काम था? औरतें इस तरह की बातें सोचती ही हैं। और मैं तो फिर नई नवेली दुल्हन थी। सारा दिन बहुत बेचैनी में गुजरा। अगर वो औरत इस कदर खूबसूरत ना होती तो मैं इतनी परेशान ना होती। उसका हुस्न अच्छे भलों को परेशान करने वाला ही था। शाम को जैसे ही शाहिद घर आए, मैंने उन्हें शक भरी नज़रों से देखा। मेरा चेहरा अजीब अनहोनी सोचों की वजह से उतरा हुआ था। जब वो ऑफिस से घर आते तो मैं उनका मुस्कुराकर welcome करती थी, लेकिन आज नहीं किया। वो मेरे चेहरे की तरफ देखकर कहने लगे, जोया क्या बात है, कुछ परेशान लग रही हो, सब ठीक तो है? मैंने ऐसे ही वेमन से कहा, कुछ नहीं हुआ है। लेकिन शाहिद खाना खाते हुए बार बार मेरे चेहरे की तरफ देखकर अंदाज़ा लगा रहे थे। कुछ वक्त ऐसे ही खामोशी में बीत गया। आखिरकार उनसे रहा न गया। वो मुझसे बोले, जोया देखो, हम दोनों जिंदगी की नई शुरुआत कर रहे हैं। अगर तुम मुझे नहीं बताओगी कि क्या बात है तो तुम परेशानी और घुटन महसूस करती रहोगी। अच्छा होगा कि जो बात तुम्हें परेशान कर रही है बता दो। उनके लफ्ज़ों में शहद जैसी मिठास थी जिसने मेरे दिल को मोम कर दिया। मैं फूट फूट कर रोने लगी। उन्होंने मुझे बड़ी मुश्किल से चुप कराया। मैंने उनको बताया कि आज एक खूबसूरत लड़की आपके बारे में पूछने आई थी, लेकिन उसने अपने बारे में कुछ नहीं बताया और ना ही अपना इंट्रोडक्शन कराया। वो मेरे दिल में शक के कांटों भरी फसल बोकर चली गई। अगर आपकी कोई रिश्तेदार होती तो अपना परिचय ज़रूर करवाती। कौन थी वो?
उन्होंने हैरान होते हुए कहा, शादी से पहले तो मेरी ज़िंदगी में कोई हसीन औरत नहीं आई, अब शादी के बाद कौन आ गई? क्या उसने अपना नाम भी बताया था? नीलम नाम लिया था, नीलम। उन्होंने अपने दिमाग पर ज़ोर दिया। अच्छा वो आमिर की दोस्त थी। उसने दो तीन बार मेरे ऑफ़िस भी फ़ोन लगाया था, लेकिन उस टाइम मैं अपनी सीट पर नहीं था। तीन दिन से कोई नीलम फ़ोन करती है, लेकिन मेरी बात नहीं हो पाती है। उनका चेहरा पढ़ रही थी मैं, लेकिन नहीं पढ़ पा रही थी और मैं भी कंफ्यूज हो गई। मैं कुछ समझ नहीं पा रही थी। मेरे चेहरे को आंसुओं ने फिर से भिगो दिया। शाहिद ने रुमाल से मेरे आँसू पोछे और बोले, आओ मेरे पास बैठ जाओ और आराम से मेरी बात सुनो। देखो, यकीन विश्वास एक नियामत है जो मियाँ बीवी की कामयाब ज़िंदगी की भी जमानत होता है। अब मैं तुमको नीलम के बारे में बताता हूँ। तुम तो जानती हो सर्विस में ऐसा होता है, एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र हो जाते हैं। उन दिनों मेरा भी ट्रांसफ़र मुंबई हो गया था। वहाँ किसी से मेरी जान पहचान ना थी। सबसे बड़ी प्रॉब्लम मेरे लिए वहाँ रहने का बंदोबस्त करना था। ऑफ़िस के पास जो भी मकान किराए पर थे वो बहुत महँगे थे, जो दूर थे वो सस्ते थे, लेकिन वहाँ से ऑफ़िस जाने आने में वक्त की बर्बादी थी। इसी सोच में खामोश बैठा था। ऑफ़िस में पहला दिन था। साथ वाले क्यूबिकल केबिन में बैठे एक शख्स ने नोट किया कि मैं किसी परेशानी में हूँ। तभी उसने पूछा, अरे भाई क्या बात है, आप बहुत परेशान लग रहे हैं। मुझे आप अपनी परेशानी बताइए ताकि मैं आपकी कुछ मदद कर सकूँ। मैंने कहा, भाई मैं यहाँ पर नया हूँ, ट्रांसफ़र होकर आया हूँ, रहने के लिए घर नहीं मिल रहा है, घर की प्रॉब्लम है। वो हंस पड़ा और बोला, अरे भाई ये भी कोई प्रॉब्लम है? समझो रहने और खाने की ज़िम्मेदारी मेरी। अब बताओ और कोई समस्या है? नहीं, और कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये अरमान से मेरी पहली मुलाकात थी। उस वक्त मेरे पास आने जाने के लिए कोई भी सवारी नहीं थी। ऑफ़िस से छूटने के बाद अरमान मेरे पास आया और बोला, चलो। उसने अपनी गाड़ी की पिछली सीट पर मुझे बिठा लिया। ऑफ़िस के थोड़ी दूरी पर उसके चाचा का काफ़ी बड़ा मकान था, या यूँ कहें बंगला था, जो इंडिया से बाहर दूसरे देश में थे। अब ये बंगला अरमान की देखरेख में ही था।
यहाँ अरमान ही अकेला रहता था और खाना खुद ही बनाता था। हम दोनों ने खाना खाया। खाना बहुत टेस्टी बना था। वो खाना बनाने में एक्सपर्ट था। मैंने खाने की तारीफ़ की तो वो बोला, मैं आठ साल से घर से दूर यहाँ अकेला ही रहता हूँ, इसलिए खाना बनाने में माहिर हो गया हूँ। वो बहुत अच्छा और साफ़ दिल इंसान था और लोगों की मदद करता था। अब हम साथ रहने लगे, मुझे किराए की बचत होने लगी थी। किचन का खर्चा हम मिलकर उठा लेते थे, लेकिन खाना वही बनाता था। मैं बर्तन धोने में उसकी मदद कर दिया करता था। एक रोज मैंने उसे कहा, यार अरमान, तीन महीने हो गए तुम्हें मुझ पर खर्चा करते हुए। मुझसे किराया भी नहीं लेते हो, मेरे लिए खाना भी तुम ही बनाते हो और मुझे अपनी गाड़ी पर ऑफ़िस भी ले जाते हो। भाई यार, मुझसे कुछ पैसे ले लिया करो। अब से मैं अपने काम खुद से करूँगा। वो कहने लगा, यार कैसी बातें करते हो? दोस्ती में इस तरह हिसाब किताब नहीं चलता। आइंदा इस तरह की बात मत करना, वरना मैं तुमसे नाराज़ हो जाऊँगा। उसने इस कदर मोहब्बत से कहा कि मेरे दिल से तो बोझ ही उतर गया। वक्त अच्छा गुजर रहा था कि एक दिन अरमान किसी काम से बाज़ार गया हुआ था। डोरबेल बजी, दरवाज़ा खोला तो सामने एक बहुत ही खूबसूरत लड़की खड़ी थी। उसने अरमान के बारे में पूछा तो मैंने बताया कि वो किसी काम से बाहर गया है। उसने और कोई बात नहीं की और अपना नाम बताया, चली गई। अरमान जब वापस आया तो मैंने उसे बताया कि एक लड़की आई थी। उसने अपना नाम बताया और चली गई। उसने बताया कि हम कॉलेज में क्लास फेलो थे, शादी करना चाहते हैं, लेकिन उसके घरवाले नहीं मानते, जबकि नीलम वो मुझसे ही शादी करेगी। मेरे माँ बाप कई बार रिश्ता लेके जा चुके हैं उसके घर। मेरे माँ बाप ने काफ़ी मिन्नतें भी की हैं, लेकिन वो लोग राज़ी नहीं हो रहे हैं। वो उसकी शादी अपने दोस्त के बेटे के साथ करना चाहते हैं, जो कनाडा में रहता है। वो दोबारा आएगी, ध्यान रहे। वो दूसरे दिन फिर आई। मैं दूसरे कमरे में चला गया। वो अपनी प्रॉब्लम पर बातें करने लगी। नीलम कह रही थी कि पापा नहीं मान रहे हैं। तुम ही सलाह दो कि अब करना क्या है। तुम बस मुझसे ही पूछते ही रहो, रह जाओगे और पापा मेरी शादी कर देंगे। तुमने तो अब तक कुछ किया ही नहीं। अरमान बोला, कई बार अपने माँ बाप को रिश्ते के लिए तुम्हारे घर भेजा है, अब और क्या करूँ? शादी की तारीख तय हो चुकी है और सुहेल कनाडा से आ रहा है। उफ, मैं तो मर ही जाऊँगी।
मरने से क्या होगा? माँ बाप की बात मान लो, कर लो शादी। मैं तुमको भगा कर ले जाने से तो रहा। नीलम परेशान ही चली गई। अरमान भी बहुत दुखी हो गया। मैंने अपने दोस्त को दिलासा दिया कि हिम्मत रखो, मैं दोस्त हूँ तुम्हारा, किस दिन काम आऊँगा। चलो यार, तुम्हारी परेशानी का कोई हल निकालते हैं। अरमान ने बताया कि नीलम के भाई के लिए किसी अच्छे ट्यूटर की ज़रूरत है। उन लोगों ने अखबार में भी इश्तेहार दिया है। अगर तुम अखबार के दिए हुए नंबर पर फ़ोन करो तो क्या पता बात बन जाए। मैंने अखबार के दिए हुए नंबर पर फ़ोन किया तो उन्होंने मुझको घर पर मिलने के लिए बुलाया। मेरा इंटरव्यू नीलम की माँ ने लिया और मुझे ट्यूटर रख लिया गया। इस तरह मेरा उनके यहाँ आना जाना हो गया। रोज़ शाम को ऑफ़िस के बाद मैं अरमान की खातिर नीलम के भाई को ट्यूशन पढ़ाने जाने लगा। उसके वालिद से जब भी सामना हो जाता तो वो मुझसे बहुत मोहब्बत से बात करते और सलाम दुआ कर लेते थे। मैं उनसे बात करने के लिए मौके की तलाश में ही रहता था। एक दिन नीलम का भाई नमाज़ पढ़ने गया था तो मैं उसका इंतज़ार कर रहा था। नीलम के पिता आए और ड्राइंग रूम में बैठ गए और बड़े अपनेपन से बात करने लगे। उन्होंने पूछा, कहाँ जॉब करते हो और कहाँ रहते हो? मैंने सच सच बता दिया, अपने सहकर्मी अरमान के साथ रहता हूँ। मौका अच्छा था तो मैंने अरमान की तारीफें शुरू कर दी और ये भी कह दिया कि बहुत नेक और शरीफ नौजवान है। अगर आप हमदर्दी से उसके बारे में सोचें तो बड़ी मेहरबानी होगी, क्योंकि वो मेरा अच्छा दोस्त भी है। ये सुनकर उनका चेहरा गुस्से से लाल हो गया, मगर वो शांत रहे। पता नहीं अपने गुस्से को कैसे पी गए, वरना तो ऐसा लग रहा था कि मेरे मुँह पर थप्पड़ मार देना चाहते हैं। खैर, बात यही खत्म। उन्होंने कह दिया कि मेरी लड़की की मंगनी मेरे दोस्त के बेटे के साथ हो चुकी है, आइंदा ये बात दोबारा मत करना। मैं समझ चुका था कि अरमान की दाल यहाँ गलने वाली नहीं है, तो चुप रहना ही बेहतर समझा। सोचा कि बेचारे अरमान को ये सब बताकर क्यों तकलीफ़ दूँ। उसके ख्वाबों की दुनिया यहाँ से बसने वाली नहीं थी। अगले दिन से मैंने नीलम के घर ट्यूशन पढ़ाने जाना छोड़ दिया था और अरमान से कह दिया कि उन लोगों ने मना कर दिया है। मैं खुद जाना नहीं छोड़ता तो और वह लोग मुझे घर आने से मना करने वाले थे। दस दिन बाद नीलम की किस्मत का फैसला भी हो गया। उसके पिता ने सुहेल के आने का भी इंतज़ार नहीं किया और फ़ोन पर ही अपनी बेटी का निकाह पढ़वा दिया।
नीलम के घर से निकलने पर भी पाबंदी लग गई थी। उसकी नौकरानी आकर उसका हाल चाल बता जाती थी। जब निकाह के बारे में नौकरानी ने अरमान को बताया था तो उसने बहुत सब्र के साथ उस औरत की बात सुनी और उसके जाने के बाद अपने दोनों कानों को अपने हाथों से इस तरह से भींच लिया कि जैसे उसके दिमाग की नसें फटने वाली हों। उसकी आंखों से बेहिसाब आंसू बह रहे थे। वो औंधे मुंह बिस्तर पर गिर गया। मेरी हिम्मत नहीं हो रही थी कुछ बोलूं। रात को आखिरकार उसके पास जाकर बैठा और कहा, अरमान, खुदा की मर्जी जानकर कबूल कर लो, क्योंकि उसके आगे किसी का भी जोर नहीं चलता। शायद इसमें ही तुम दोनों की भलाई हो। उसने मेरी बात का कोई जवाब नहीं दिया। क्या जवाब देता? आज उसके सपनों का महल जमींदोज हो गया था। उसे समझाना बेकार था। उसने खाना भी नहीं खाया और अपना कमरा बंद करके सो गया। सोया कि नहीं ये तो नहीं दिखा देख सका। वो अपनी जिंदगी से भी मायूस हो चुका था। उसके बाद वो चुप चुप रहने लगा। ऑफिस जाता और खामोशी से काम करता। उसने हंसना बोलना सब छोड़ दिया था। रास्ते में वो मुझसे भी बात नहीं करता। खाना टाइम से नहीं खाता था और वो फिर बीमार रहने लगा। एक दिन उसने मुझे बताया कि उसने नौकरी से इस्तीफा दे दिया है क्योंकि उसके पिता बीमार हैं, वो घर जा रहा है। उसने मुझसे कहा, तुम चाबियां रख लो, बेशक चाचा के मकान में रह सकते हो जब तक वो नहीं आ जाते। मैंने कहा, यार मैं भी यहाँ कुछ महीने ही रहूंगा जब तक मेरा ट्रांसफ़र नहीं हो जाता। ठीक है, अगर ट्रांसफ़र हो जाए मुझे बता देना, वरना चाबियां पड़ोसियों को दे देना। अगले ही दिन वो गांव चला गया। मैं उसको रेलवे स्टेशन तक छोड़ आया था। फिर उसके दो चार खत आए थे और उसके आखिरी खत में लिखा था कि वो दुबई चला गया है। मेरा ट्रांसफ़र हो गया। उसके बाद उसका कोई खत मुझे नहीं मिला। उसका पता भी मेरे पास नहीं है। इस बात को चार साल हो गए हैं। दिल में एक तड़प सी रहती थी कि काश उससे मिल पाऊं, उसके गांव जाकर मालूम करूं। बस टाइम ही नहीं मिला। लेकिन मैं अरमान को भूला नहीं था, बस जिंदगी की उलझनों और मशरूफियत की वजह से ध्यान से उतर गया था कि आज नीलम के आ जाने से सारी कहानी दिमाग में ताज़ा हो गई। खुदा जाने कैसे इतने दिनों बाद वो मुझे ढूंढती यहाँ तक आ गई। आखिर वो मुझसे क्या बात करना चाहती होगी? यकीनन कोई ज़रूरी बात ही होगी। शाहिद के मुंह से ये कहानी सुनकर मेरे दिल में नीलम के लिए हमदर्दी पैदा हो गई। मैंने अपने शौहर से वादा किया कर लिया कि अब अगर वो आई तो मैं उसे घर में बिठा लूंगी और आपको फ़ोन करके बुला लूंगी। हमारी उम्मीद के मुताबिक एक हफ्ते बाद वो फिर आ गई।
उस दिन शायद घर पर ही थे, क्योंकि उनकी छुट्टी थी, वो बाज़ार से कुछ सामान लेने गए हुए थे। मैंने उसको welcome किया। मेरे बुलाने से वो घर के अंदर आ गई। मैंने उसको बैठाया। इतने में ही शाहिद भी आ गए। दुआ सलाम के बाद नीलम ने उनको बताया कि मेरा निकाह टेलीफोन पर हुआ था, लेकिन फसख करा दिया गया था, क्योंकि सुहेल ने कनाडा में शादी कर ली। इस सदमे में मेरे वालिद साहब बीमार होकर दुनिया से चले गए। अब मैं अपनी मर्ज़ी की मालिक हूँ और आज़ाद हूँ। मेरी माँ अरमान से मेरी शादी पर राज़ी है। उन्होंने ही कहा है कि मैं तुमसे मिलूं और तुम अरमान से मिलकर बात करो। शाहिद ने नीलम को बताया कि उसकी अरमान से काफ़ी टाइम से कोई बातचीत ही नहीं हुई है और ना उन्हें पता है कि वो कहाँ है, क्योंकि उसने दुबई जाने के बाद अपनी कोई खबर नहीं दी। उन्होंने वादा किया कि वो टाइम मिलते ही अरमान के गाँव जाकर उसका पता मालूम करेंगे। बीस दिन बाद ईद आ गई, चार छुट्टियाँ मिल गईं। तो शायद फ़ौरन अरमान के गाँव गए। वहाँ जाकर पता चला कि वो दुबई से अपने दोस्त के पास लंदन चला गया था और लंदन का पता तो गाँव वालों के पास भी न था। उसने अपना पता तो अपने करीबी लोगों को भी ना दिया था। उसके माँ बाप अपने छोटे बेटे के पास चले गए, जो सऊदी अरब में रहता था। शाहिद ने नीलम को बता दिया कि गाँव से तो पता मालूम नहीं हो सका। कोई बात नहीं, कुछ दोस्तों के पास जाकर ट्रेस करने की कोशिश करेंगे। मिल गया तो तुम्हें इन्फॉर्म कर देंगे। इसी तरह पाँच महीने गुजर गए। शाहिद का ट्रांसफ़र हो गया। मुंबई से हम चले आए। नीलम से फिर उसके बाद मुलाकात न हो सकी। इत्तेफाक से कंपनी ने ट्रेनिंग के लिए शाहिद को लंदन भेज दिया और मैं अपने मायके चली गई। कुछ दिनों बाद शाहिद का लंदन से फ़ोन आया। उन्होंने मुझे बताया कि उनकी मुलाकात उनके एक दोस्त के ज़रिए अरमान से हो गई है। वो उनको अपने घर ले गया। मैं अरमान को नीलम के बारे में बताना चाहता था, लेकिन ना बता सका, क्योंकि उसने शादी कर ली है और बीवी भी उसकी लंदन नेशनलिटी इंडियन है। एक बेटी भी है, सो हिम्मत ना हो सकी कि उसे नीलम के बारे में बताता, क्योंकि वो यहाँ अपनी बीवी और बच्ची के साथ बहुत खुश है। अब तुम नीलम को बता देना अगर वो तुमसे मिले तो, ताकि वो झूठी आस में ना लगाए, क्योंकि मुझको लगता है अरमान नीलम को ना पा सकने के गम को भुला चुका है। शाहिद ने कहा, जोया, अब तुम सलाह दो कि मैं अरमान को नीलम के बारे में कैसे बताऊँ, क्योंकि मेरा ख्याल है कि अब ये दोनों नहीं मिल सकते। आप मुझसे ज़्यादा समझदार हैं, जो चाहें अरमान से कह दे। नीलम फिर मुझको ढूंढती उस शहर में भी आ गई, क्योंकि उसकी मोहब्बत सच्ची थी, जो उसे चैन नहीं लेने देती थी।
तभी मैंने उसको बता दिया कि अरमान शादी कर चुका है और अपने बीवी बच्चों के साथ बहुत खुशी से रह रहा है। तुम्हारी अभी शादी नहीं हुई है, निकाह ही तो हुआ था। ख्वाबों के पीछे भागने से बेहतर है कि कोई अच्छा रिश्ता मिल जाए तो तुम अपना घर बसा लो और आगे के लिए सोचो। औरत को अपना घर और हिफाजत चाहिए होती है, इस बारे में सीरियस होकर सोचना। नीलम को मैंने समझाया था। उस वक्त वो बेचारी क्या सोचती जब मैंने उस पर सच्चाई बताकर पहाड़ गिरा दिया था। उसकी आंखों से आंसू के दरिया बहने लगे। बाद में कभी शायद उसने फिर सोचा होगा। उसके बाद नीलम मेरे पास कभी नहीं आई और मुझे भी जिंदगी ने फुर्सत नहीं दी थी कि मैं उसको तलाश करती और उसके पास जाती। वक्त गुजरता गया और हमने इस बात को भुला दिया। हमारे बच्चे हो गए, मैं बच्चों की परवरिश में मसरूफ़ हो गई और शाहिद रोजी रोटी कमाने के चक्कर में लगे रहे। उनकी तरक्की होती गई। वो बहुत मेहनती, साफ दिल, ईमानदार थे, इसलिए खुदा ने उन पर अपनी रहमत और रिज़्क के दरवाजे खोल दिए थे। यूं ही बाईस साल बीत गए। शाहिद की ख्वाहिश थी कि हम लंदन सेटल हो जाएं, लेकिन हालात इजाज़त ना देते थे। आखिरकार एक रोज़ उनकी ये ख्वाहिश भी पूरी हो गई। अल्लाह ने मौका अता कर दिया और हम बच्चों समेत लंदन सेटल हो गए। मुश्किलें तो बहुत आईं, लेकिन मेरे हस्बैंड की दीवाना ख्वाहिश पूरी हो गई। अच्छी जॉब मिल गई, घर मिल गया और ज़िंदगी में सुकून आ गया। तो एक दिन शाहिद को अरमान की याद आ गई। एक दोस्त के ज़रिए पता वगैरह मालूम हो गया तो उसे फ़ोन किया और हम मियाँ बीवी को उसने इनवाइट किया। हम उनके घर चले गए। ये देखकर तो मेरे होश ही उड़ गए कि कि नीलम ने वेलकम किया था। अरमान से तो पहले ना मिली थी, मगर नीलम को मिल चुकी थी। उसने बहुत गर्म जोशी से हमारा इस्तकबाल किया और हैरत की बात यह थी कि नीलम अरमान की बीवी की हैसियत से मिली थी। जो बात हमें नामुमकिन लग रही थी वो अब हकीकत में मुमकिन देखकर हैरत तो होनी ही थी। नीलम ने बताया कि जब हमारी शादी होना चाहिए थी ना हो सकी, लेकिन आपसे मिलने के आठ साल बाद जब अरमान लंदन से वापस इंडिया आए थे तो मुझसे मिलने आए। तब उनकी लंदन नेशनलिटी वाली बीवी उनसे तलाक ले चुकी थी और बच्ची भी ले गई जो उसके पहले हस्बैंड से थी। उनका निबाह थोड़े टाइम तक ही रहा था। नीलम ने बताया, बस नसीब में अरमान से शादी का बंधन लिखा था और हमने शादी कर ली। उस वक्त मेरी माँ जिंदा थी। वो मेरी शादी अरमान से होने पर बहुत खुश थी, जैसे उनको सुकून मिल गया हो। एक साल बाद वो भी दुनिया से रुखसत हो गई। तभी अरमान लंदन से आकर मुझे साथ ले आए। अब हम ऐसी जिंदगी जी रहे हैं जिसका कभी मैंने ख्वाब देखा था। अरमान को भी मेरे साथ सुकून मिला है।
शायद हमको खुदा ने पैदा एक दूसरे के लिए किया था, लेकिन बीच में एक मुद्दत जुदाई की रख दी थी। एक लंबा वक्त हमने एक दूसरे की जुदाई में काटा और अब दुआ है कि हम दोनों का साथ आखिरी सांस तक बना रहे, कभी हम जुदा ना हो। मैंने कहा, नीलम, खुदा ने तुम्हारी आरज़ू पूरी की, लेकिन ऐसा इस दुनिया में कम होता है। कोई एक बार बिछड़ कर फिर इस तरह मिल जाए जैसे कि तुम अरमान से मिली हो, शायद सच्ची लगन इसी को कहते हैं। दोस्तों, बेशक जोड़ियां आसमान में बनती हैं, अगर मोहब्बत सच्ची हो तो इंसान मिल ही जाते हैं, लेकिन आज के दौर में सच्ची मोहब्बत कम ही मिलती है। मोरल ऑफ द स्टोरी ये है कि ज़िंदगी यूं ही बहुत कम है, मोहब्बत के लिए रूठ कर वक्त गंवाने की ज़रूरत क्या है। आशा करती हूँ दोस्तों आप लोगों को आज की कहानी ज़रूर पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नई कहानी के साथ।